दोस्तों Intel या फिर AMD अगर यह दो नाम में आपके सामने ले रहा हूँ तो सिधा सिधा मतलब है कि मैं किसी computer के processor के बारे में बात कर रहा हूँ पर यह हमेशा से ऐसा नहीं था यह दुनवों भाई-भाई हमेशा से नहीं थै और आज भी भाई-भाई नहीं यह आपस में लड़ते रहते हैं और आज की वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ चंद्रेश आप देख रहे हैं गी काचा रहा और आज बात करेंगे इंटल वर्सेस एमडी की यह कहानी शुरू कहां से होती है कहानी शुरू होती है 1980 से उस वक्त कंप्यूटर्स का मार्केट इस तरह का नहीं तरह का हम आज देखते हैं परसनल कंप्यूटर्स जैसी कोई चीज नहीं थी कंप्यूटर्स में हार्डवेर और सॉफ्ट्वेर में इंटर ऑपरेबिल्टी नहीं थी अब इंटर ऑपरेबिल्टी क्या होता है अगर आप गौर फर्माएं तो अभी आप किसी भी फोन को USB-C से कनेक कर सकते हैं अपरे PC से इससे पहले Micro USB से कनेक कर सकते थे पर उससे पहले क्या होता था कि Nokia के चार्जर अलग होते थे और चार्ज करने डेटा ट्रांफर करने के लिए अलग अलग केबल से यूज की जाती थे और एक दूसरे जैसे Samsung के चार्जर से आप Nokia नहीं चार्ज कर सकते थे Nokia चार्जर से आप Samsung नहीं चार्ज कर सकते थे तो ये था basically interoperability का ना होना मतलब एक hardware या software को आप दूसरे hardware या software के साथ नहीं यूज कर पाओगे तो मतलब interoperability नहीं है अगर interoperability है तो उसका मतलब ये है कि hardware और software अलग अलग manufacturer के होने के बावजूद अलग अलग generation के होने के बावजूद आप एक दूसरे के साथ यूज कर सकते हो तो basically computer purpose specific होते थे interoperability नहीं थी और basically एक standard ना होने की वज़े से ये सारी problems थी Intel ने introduce किया 1978 में एक 16-bit microprocessor जो की था Intel 8086 और वो उस वक्त के लिए काफी बहुत ही जबर्दस processor था 8086 और जिसके बाद में बहुत सारी generations भी है 80286, 80386, 80486 और वहीं से हमें मिला एक standard instruction set architecture का x86 अगर आप x86 पे गौर फरमाओ तो आपको आपके computer के Windows में C drive के अंदर अगर आप जाके देखोगे तो वहाँ पर program files x86 मिलता है basically वो x86 यहीं इसी architecture से derive होके आया है और उसी के बारे में आभी बात करने वाला हूँ आगे तो basically Intel ने 1978 में Intel 8086 लाँच कर दिया पर क्योंकि market में उस वक्त 8 bit processes का बहुत जादा बोल बाला था और interoperability नहीं थी तो किसी ने इसको बहुत जादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि लोगों को पता नहीं था कि इसके फाइदे क्या है फिर Intel ने बहुत ही तगड़ी marketing की लोगों को बताया कि 16 bit microprocessor के क्या फाइदे है 8086 से आप क्या कर सकते हो और finally IBM ने IBM PC नाम का एक personal computer लोगों के लिए launch किया जिसमें 8088 प्रोसेसर का यूज किया गया था जो basically Intel के 8086 का ही एक modified version था और वहां से Intel 8086 series बहुत ही popular हो गई और basically वहां से यह एक industry standard हो गया उस वक्त जो ATI और AMD थे उन्होंने भी इस instruction set architecture को adopt कर लिया और basically पूरी industry एक ही instruction set को use करने लगी instruction set basically आपके CPUs को समझ में आने वाले language होती हो उसी language में आपके CPUs को समझ में आता है आपके पास AMD का CPU या Intel का CPU इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप एक तरह की गेम दोनों में खेल सकते हो जैसा कि आप आज देखते हो उसके बाद क्या हुआ कि 32 bit प्रसेसर का generation है और x86 को ही extend कर दिया गया 32 bit प्रसेसर के लिए बाद में 64 bit प्रसेसर है और जिसमें की basically AMD ने लीड ले ली थी इंटल से पर हाला पर पूरी हिस्ट्री में ऐसा देखा गया है कि इंटल हमें जातर रूल कर रहा था प्रसेसर की दुनिया को और जितने भी ड्राइवर्स आप्लिकेशन वगेरा डिजाइन किया जाते थे वो इंटल को ध्यान में रखके डिजाइन किया पास था जातर लोग इंटल के CPUs यूज़ कर रहे थे इस वज़े से जो भी आप्लिकेशन वगेरा इंटल के लिए अप्टिमाइज था वो जातर लोगों के फायदे के लिए हो जाता तो इंटल बेसिकली इंडस्री को लीड कर रहा था और AMD एक तरह से एक सस्ती ब्रांड क अभी है मीडियाटे अभी है मीडिया अच्छ अच्छ प्रसेसर बनाता है पर उनके टॉपेर फोनस में Grandma प्रसा नहीं आते है तो AMD बेसिकली उस तरह का रोल प्ले कर रहा था को यूज़ा हमेशा से सिंगल को प्रसेसर से सिंगल कोर की प्रसेसिंग पावर पर बहुत Intel ज्यादा focus करता है तो Intel का जो हिसाब किताब होता है वो basically single threaded operations single core operations में ज्यादा focus करते हैं और AMD का जो हमेशा से हिसाब किताब रहा है वो यह है कि वो ज्यादा threads डालने की कोशिश करते हैं आपने CPU के अंदर ही GPU गुसा देते हैं आपने CPU केते हैं जो बाद में Intel ने भी किया तो basically history में ऐसा यह trend है basically यह trend है कि AMD ज्यादा course के पे focus करता है और Intel एक core की maximum performance पे focus करता है तो और क्योंकि industry को Intel lead कर रहा था इसलिए सारे software applications वगरा Intel के लिए optimize हो गए single core के लिए optimize हो गए जो कि हमें अब भी देखने को मिलता है इसलिए Intel की gaming performance अब भी AMD से बहतर है तो recently 2016 में क्या हुआ कि अभी तक तो AMD छोटे भाई का role play कर रहा था अभी 2016 में उन्हें Zen architecture अनौंस किया और उसके बाद industry में एक दम shocks आ गया क्योंकि अचानक से AMD ने इतनी तगड़ी performance जंप मारी कि उनकी प्रोसेसर लगभग comparable हो गए Intel के अभी तक ऐसा होता था कि AMD एक सस्ते ब्रांड की तरह देखा जाता था पर Zen architecture 2016 में आने के बाद Intel के बराबरी में आ गए थे लगभग AMD और फिर आया Zen 2 architecture जिस पर अब राइजन थर्ड जनरेशन प्रोसेसर भी लाउंच हो गए हैं और अगर मैं लाइनस सेक्टिप्स के एक वीडियो को रेफर करूं तो वहां पर टेंथ जनरेशन के इंटल प्रोसेसर को उन्होंने राइजन थर्ड जनरेशन प्रोसेसर से कंपेर किया और रिजल्ट्स काफी कंपेरेबल हैं मतलब काफी नेक कॉमपेटेशन हैं जैसा कि कभी हिस्ट्री में नहीं रहा तो इस वक्त इंटल और AMD लगभग क्लोज हैं परफोर्मेंस में अब जो बीसिक डिफरेंस है इंटल और AMD के बीच में वो यह है जो मैंने आपको पहले ही बता है वो यह है कि इंटल सिंगल थ्रिडट। उपरेशन परफूकस करता है और AMD मर्ट॥्रिडड रिडट॥ उपरेशन परेशन त्यसका असं करता है कि जातर एपलिकेशन और गेमी जो लिखे गए हैं वह नो यह चय नहीं और Intel के Processors को ध्यान में रख के लिखे गए है और इसके वेज़े से Gaming में Basically Intel को ज़ादा Advantage मिलती है और जो AMD के Processors को Advantage मिलती है वो है Video Encoding वगेरा या फिर आप Video Editing करते हैं, CAD Processing इस तरह के Professional टाइप के काम होते हैं इन में AMD के Processors को Advantage मिलती है तो अगर आप कोई Professional है तो अपनी Rig में आप AMD के Processors को Use कर सकते हैं, वो आपको ज़्यादा बहतर Performance देंगे, और अगर आप कोई Basic Gamer है तो अभी Intel ने भी अपने Processors में Price Cut किया बहुत ज़्यादा है AMD के इस तरह के Jump के बाद तो अगर आप Gaming करने वाले हैं और Mid Level की Mid Tier Gaming करने वाले हैं, तो Intel के Processors अब भी बहुत अच्छे हैं, और Basically Gaming में Intel अब भी बहुत अच्छा है तो ये था मेरे साइट से Intel और AMD के बारे में कुछ Information, कुछ Input आपको कैसा लगा, आप मुझे Comment में बता सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को Like जलूर करिए चैनल को Subscribe करिए और Bell आइकन दबाईए ताकि आपको Notification मिले जैसे ही मैं नेक्स वीडियो अप्लोड करता हूँ आपके बास कोई शिकायत या सुजाव है, तो आप मुझे Comment कर सकते हैं And thank you very much for watching this video, Namaskar, आपका दिन शुभू